नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं डेली न्यूज अलेट में आप सभी का आपके अपने चैनल में दोस्तों डेली न्यूज अलेट आपके लिए लेक रहा है बड़ी ब्रेकिंग न्यूज बड़ी गोशना कमलनाज सरकार की और से जारी बड़ी गोशना जो कि परदेश के खिलाडियों और चात्रों के लिए खिलाडियों को देने जा रही है बड़ी सोगात और साथ ही साइक प्रादा कोंके पत बरे जाएंगे तो दोस्तो ये पूरी बड़ी खबर आप देखिए iheart विश्तार से चानेए इस कबर के माद्यम से तो दोस्तो एक बार बता दें आपको अगर आप यहाँ पहली बार विजिट कर रहे हैं या अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो दोस्तो सबस्क्राइब कर लीजे क्योंकि यहाँ पर मिलेगी आपको प्योगी खबरें और साथी बेल आइकन जरूर दबाईएगा क्योंकि जब भी कोई बैतरी इन खबरें अपलोड की जाए तो आपके पास नोटिफिकेशन आजए या आप कोई खबर से ना चूकें तो दोस्तो आज की बड़ी खबर जो कि हम स्टार्ट करते हैं देखिए मद्दे पर्दे सरकार ने खिलाडियों के सोगातों का पिटारा खोला है अब अंतराष्ट्रे खेल परतियोगताओं में सुन पदक जीतने पर राज्या के खिलाडियों को दो क्रोड रुपे की राशी परदान की जाएगी खेल मंत्री जितू पटवारी ने विदा अंसबा में विबागय भजट की नुंदान मांगो परोई चर्चा का जवाब देते हो एलान किया उन्होंने बताया कि समद्ध में जल्दी ही केबिनेट में परस्ताव लाया जाएगा वहीं सभी विबागों में खिलाडियों को दो परतिसत आरक्षन की वेस्ता की जाएगी और बता दें कि अभी अंतराश्टे खेल परतिस परदाओं में स्वन पदक जीतने पर एक करोड रजत पदक जीतने पर परचास लाग और कांशे पदक जीतने पर पच्चीस लाग रुपिय देने का प्रावदान है तो इसी सिलसिले में ये बड़ी खबर है दोस्तों तो ये खबर जानिये विज्टार से वीडियो पुरा देखे और द्यान से देखे तो बता दें आपको कि दो माए में बरे जाएंगे साइक प्राद धाप्यकों के पद तो उच्ची सिक्षा खेल एवं युवा कल्यान मंत्री जित्तू पटवारी ने विदान सबा में काये कि महाविदाले बौनों के लिए भूमी आरक्सित करने के लिए जल्दी गाइडलाइन जारी की जाएगी उन्होंने काये कि दो माए में साइक प्राद धाप्यकों के पद बरे जाएंगे तदा पी एस्ची से चैनित 214 पद पर क्रिड़ा दिकारी और गरंत पाल की नुक्ति की जाएगी तो उन्होंने का कि अतिती विद्वान जिन्होंने 10 से 15 वर्ष की सेवा किया उनका विशेज ध्यान रखा जाएगा तो दोस्तों ये दोनों बड़ी ख़बर जानिये विश्तार से तो आपको बता दें कि स्वन चातरों को 1500 की किताबें और 500 की स्टेशनरी तो देखिये दोस्तों परदेश के सभी सास के माविदालियों यानि कोलेजों में देन रत इसनात के उसनात को तर कक्षयाओं के अन्य पिछडे वरग और आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों और 10% गरीब सोन विद्यार्थियों को 1500 रुपिय के पाठे पूश्त गें तता 500 रुपिय की स्टेशनरी निसुल्क परदान की जाएगी अभी तक ये वैस्ता अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती के विद्यार्थियों के लिए थी उन्चीक्ष्यामंत्री सिर्पट्वारी ने कहा कि महाविद्याल्यों में सेक्ष्णिक गुणवत्ता में वर्दी के लिए 2000 स्मार्ट क्लासेज 200 लेंग्वेर्ज लेपता 200 ई-लाइब्रेरी निर्मित किया जाने का प्रावदान है साथ ही बताया कि बोपाल में जैसे एक्सिलेंस कॉलेज इंदोर, जबलपुर, सागर, छिंदवाड़ा, रिवा, उजेन, गुवालियर और रोसंगाबाद में उतकर्ष्टा संस्तान इस्तापित किया जाएंगे राजगड में बहुन इर्मान के लिए 10 क्रोड का प्रावदान किया गया है MGM कॉलेज भिंड के लिए 8 क्रोड रुपय का प्रावदान किया गया है तो जानिए बड़ी खबरें दोस्तों तो साथ यागे आपको बता दें कि अंतराष्टे पदक जीतने पर मिलेंगे 2 क्रोड रुपय तो जानिए खेल मंत्री जीतु पटवारी ने काया कि पर्देश में पहली बार ओलंपिक विश्व कप एसेन गेम्स में पदक प्राप्त करने पर पुरुषकार राशी निश्चित की गई है इसमें अंतराष्टे श्टर पर श्वण पदक आसिल करने पर 2 क्रोड रुपय की प्रोशान राशी का प्रावदान किया गया अंतराष्टे श्टर पर हर विदान सबाक चेतर में विधायक खेल प्रोशान योजना के तैद अर विदान सबाक चेतर में से सास के वनिजी संस्तावं जो इंडोर, खेल, बैडमिंटन, जुडो, कराटे, ताइक वाडो, कुस्ती, फेंशिंग, सतरन जादी का संचालन कर रियों, उसे उधार भूत, सरंचना और खेल गतिवीदियों के प्रभावी संचालन के लिए खेतर अधी स्पोर्ट साइंस विशेश्ग्यों की नियुक्ति करने लिया गया है, तो छिंदवाडा में फुटबाल और इंदोर में स्वीमिंग और कुस्ती अकादमी बनेगी, तो उन्होंने साथ ही बताया कि फुटबाल खेल को प्रवसायत करने के लिए छिंदवाडा में तर प्रवसान रासी बड़ी, तो देखिया खेल मंत्री ने कागी खेलों और खेलाडियों के प्रवसान रासी में कई गुनावर्दी की गई है, जिला इस्तरिय प्रत्योकता के आयोजन में देजाने वाले नंदान रासी 10,000 रुपया से बड़ा कर 50,000 रुपया कर दी गई है, राज इस्तर्य प्रत्योकता के लिए 50,000 —서 2,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,00,000,000,000,000,000, जूनियर राष्ट्रिय के लिए सवा लाग से दस लाग रुपिये, सीनियर राष्ट्रिय खेल के लिए एक लाग से दस लाग रुपिये, सब जूनियर अंतराष्ट्रे परत्योक्ता के लिए दो लाग से बढ़ा कर पत्चीस लाग का प्रावदान वर्तमान में किया गया इसी परकाश जूनियर अंतर राष्ट्ये परतियोक्ता में 1,755,000 की राक सी को बढ़ा कर 25,000 रुपी और सीनियर राष्ट्ये परतियोक्ता की आयजन के लिए 5,000,000 को बढ़ा कर 25,000,000 क्या गया है खेल मंतरी ने काया कि परदेश में वर्ल्ड चेंपियंशिप के आउजन के लिए 50 लाग रुपे का प्रावदान किया गया है तो पटवारी ने बताया कि नर्श सिंगपूर में 10 करोड रुपे के लागत से ओकी ट्रप की इस्तापना की जाएगी मंतरी सिर्पटवारी के जवाब के बाद सदन ने उच्छिक्षा विबाग के लिए 232 करोड चेंतर लाग ठेंतर जार खेलें युआ कल्यान विबाग के लिए 200 करोड 22 लाग रुपे के नुंदान मांगों को दहुनी मत से पारित कर दिया गया है तो दोस्तो इस तरह से ये बड़ी अपडेट है जो की केबिनेट के अंदर इसका परस्ताव पेस किया जाएगा और ये पास होगा तो ये परदेश के खिलाडियों के लिए एक बैतरीन खबर है परदेश के खिलाडियों के लिए कमनला सरकार के और से ये बड़ी सोगात है तो दोस्तों आप के लिए ऐसे ही बैतरीन खबरें लेकर आता रहेगा डेली न्यूज अलर्ट तो साथ बने रहेज़े वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत तो